अमस्कार दोस्तों मेरा नाम है दीपक चोरसिया और आप लोग देख रहे हैं डीपी के यूट्यूबर यूट्यूब चैनल आज की इस वीडियो में हम बात करने मालें गाइस एंड्रॉइड 12 के बारे में जैसा कि आप लोग जानते हैं मैं हमेसा iOS के अपडेट के लिएकर की बात करता रहता हूँ लेकिन आप लोगों के लिए good news है कि आज से अपने चैनल पर आप लोगों को Apple के अपडेट के साथ साथ आपको Android के अपडेट भी मिलते रहेंगे जैसे Android 12 आने वाला है वो किन किन डिवाइसों में आएगा Samsung की डिवाइसों के बारे में बात करेंगे आज की इस वीडियो में कि Android 12 जो है वो Apple के नहीं बलकि सारी Samsung के किन किन फोनों में जो है Android 12 को अपडेट मिलेगा सो वीडियो एंड तक जरूर देखना और हो सकता आपके फोन को मिले और मैं वहाँ पे एक एक फोन की नाम बताने वाला हूँ कि किन किन स्मार्ट फोन को जो है Android 12 का अपडेट मिलेगा और आपके फोन को क्यों नहीं मिल रहा है वो भी आप समझ जाएंगे इस वीडियो में सो वीडियो एंड तक जरूर देखना और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ ही बेल आइकन को अन कर लीजिए क्योंकि Apple के साथ Android के अपडेट के वीडियो इस वीडियो को स्टार करते हैं सबसे पहले बात करते हैं कि Android 11 अभी तक चल रहा था जिन फोनों में उनको तो Android 12 का अपडेट मिलेगा ही मिलेगा तो यहां पर सबसे पहले मैं आप लोगों के लिए लिस्ट ले करके आता है यहां पर जेव मैंने भी Google से निकाली है और यह official एक दम साथ है और यहां पर क्या-क्या लिखा है वो भी मैं आप लोगों के अभी पढ़के बताने वाला हूँ तो यह रखा है मेरे पास डिवाइस यह समसंग का M31 है और इसको जो है अपडेट नहीं मिलेगा आपके पास यह फोन है तो मैं बता देता हूँ आपको तो यहां पर लिखा है समसंग 1 UI 4.0 डिवाइस लिस्ट आर पी आर एने समसंग एंड़ॉइड 12 डिवाइस लिस्ट यहां पर आपको साफ साफ लिखके दिख रहा है जो सबसे पहले इस टाइम का समसंग का फ्लैक्सिट फोन है जिसका नाम है गा है समसंग एलक्सी S21 5G फिर नोट 20 5G आता है फिर आता है नोट 20 अल्टरा फिर आता है गाज नोट 20 अल्टरा 5G फिर आता है जी फोल्ट 2 जी फोल्ट 2 5G फिर आते हैं यहां पर टैब की बात करें तो गैलक्सी टैब 7 7 प्लस और 7 5G यहां पर बात करें गैलक्सी टैब 7 S7 प्लस 5G की और फिर 20 series की तो यहां पर आपको मिलेगा Galaxy S20 में S20 5G में S20 5G Ultra Ultra में भी और S20 Plus में भी S20 Plus 5G में भी S20 Ultra में S20 Ultra 5G में S20 Fan Edition में S20 Fan Edition Plus 5G में S20 Fan Edition 5G Plus Ultra और फिर आती ही दोस्तों Z Flip के बारे में तो Galaxy Z Flip में भी है Z Flip 5G में भी है Note 10 Plus में Note 10 Plus 5G Note 10 Note 10 5G और फिर बात करते हैं दोस्तों Galaxy Fold की फिर आता है Galaxy Fold 5G Galaxy S10 5G S10 Plus Galaxy S10 S10E Note 10 Light जो मेरे पास है Note 10 Light नहीं S10 Light है मेरे पास उसको भी Update जो है मिलेगा Android 12 का उसके बाद आता है Tab S6 Lite Tab S6 5G फिर आता है Galaxy Tab S6 फिर आता है Samsung Galaxy A71 5G यहां पर हम बात करेंगे स्मार्टफोन की फिर से A71 A51 5G A51 और फिर आता है A95G उसके बाद यहां पर लिखाए गाइज more new Galaxy smartphones eligible for the Android 12 based one UI 4.0 update तो बात करते हैं यहां पर जो budgeted phone है उनके बारे में यहां पर जो कम price वाले under 20,000 के आते हैं I think यह phone तो सबसे पहला आता है फिर आता Galaxy M12 फिर आता A32 5G फिर A32 फिर आता F62 फिर आता M62 फिर आता F12 फिर आता A72 फिर आता A52 5G फिर आता Galaxy Quantum 2 फिर आता Galaxy M42 5G और उसके निचे साफ साफ लिखा है और अल दा अपकमिं Galaxy A series, Note series, Fold series, Tab series and select A series device we will update this article as soon as we hear anything new about the upcoming software, so guys यहाँ पे guys इन सभी phone को जो है Android 12 का update मिलेगा, तो यहाँ पे Galaxy M31 का कहीं नाम पे जिक्र है नहीं और उमीद करता हूँ कि आप लोगों ने भी सुन लिया होगा कि आपके Samsung के phone को Android 12 का update मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो यहाँ पे मैंने बता दिया, अभी हम दोस्तों दो वीडियो और बनाएंगे, तीन वीडियो बनाएंगे, एक वीवो को और वीवो के कौन से phone को, और ओपो के कौन से phone को, Realme, Redmi के किस किस स्मार्ट फोन को Android 12 का update मिलेगा, तो यहाँ चैनल को जरूर सब्सक्राइब के लिए जएगा, ताकि जब भी वीडियो जालू, और आप लोगों तक जो है notification आ जाए, तो गाइस मिलते हैं फिर किसी ने और अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए, बाई बाई